हे गाइस तो मैंने अभी थोड़ी देर पहले Disneyplus hotstar की webseries ahsoka देख के खत्म करी और सच बताऊं यार ये सीरीज मुझे अच्छी लगी। अगर आप लोगों को स्टार वॉर्स के बारे में पता है और उसके यूनिवर्स के साथ आप फैमिलियर हो ना, तो डेफिनेटली आपको भी ये सीरीज पसंद आने वाली है। अगर मैं इसकी कहानी की बात करूँ तो ये कहानी है ahsoka नाम की एक, अ, यू नो, अ, नाइट की, जिसकी लाइफ में सब कुछ उस वक्त बदल जाता है जब उसे एक, अ, दुनिया पे होने वाले खतरे के बारे में पता चलता है और उसके बाद क्या कुछ होता है यही सब हमें इस सीरीज में देखने को मिलता है। अगर मैं इसकी स्क्रीन प्ले की बात करूँ तो पर्सनली मुझे इस सीरीज का स्क्रीन प्ले पसंद आया है, क्योंकि जिस तरह से ये सीरीज स्टार्ट होती है अपनी पूरी सिचुएशन को स्टैब्लिश करते हैं, हमें कैरेक्टर्स के बारे में बताया जाता है, बताया जाता है इनकी सिचुएशन के बारे में, इनके हालातों के बारे में। वो सारी चीज़ें इतनी अच्छी तो हैं कि हमारे स्टार्टिंग से ही सीरीज में कनेक्शन बन जाता है और हम जानना चाहते हैं कि अब आगे क्या होने वाला है और कैसे होने वाला है। फिर जिस तरह से ये सीरीज आगे बढ़ती है अपनी पूरी सिचुएशन को एक्सप्लोर करती है, हमें हर एक चीज़ के बारे में बताया जाता है, खतरे के बारे में बताया जाता है, ahsoka के बारे में बताया जाता है किस तरह से वो डील कर रही है, वो सारी चीज़ें भी देखने में मजा आता है क्योंकि इन सारी चीज़ों को इतने ज़्यादा अच्छे से लिखा और डेवलप किया गया था कि हम पूरे टाइम इस सीरीज में इन्वेस्ट रहते हैं, वो बोर कहीं भी नहीं होते हैं। जहाँ तक बात है ट्विस्ट एंड टर्न्स की, ट्विस्ट एंड टर्न्स भी मुझे पसंद है। ऑल दो ट्विस्ट एंड टर्न्स प्रेडिक्टेबल रहते हैं, अगर आप अपना पूरा दिमाग यूज़ करोगे तो आपको काफ़ी पहले से पता होगा कि ये सीरीज आगे जाके किस तरह से एंड हो सकती है। इसी तरह से, इसी कारण से, अ, ट्विस्ट एंड टर्न्स से ज़्यादा उम्मीदें मत रखना। जहाँ तक बात है कैरेक्टर डेवलपमेंट और कैरेक्टर्स के बीच डायनामिक्स की, मेरे ख्याल से, अ, जिन भी लोगों को स्टार वॉर्स के बारे में ज़्यादा कुछ नहीं पता है उनको इन कैरेक्टर्स को फॉलो करने में शायद थोड़ी दिक्कत हो सकती है। इसके बारे में मैं गारंटी नहीं दे सकता हूँ क्योंकि मुझे कैरेक्टर्स के बारे में पता था तो मुझे कोई दिक्कत नहीं आई, लेकिन जिन भी लोगों ने नहीं देखी शायद उन्हें दिक्कत आए। अ, जो कैरेक्टर्स के पीछे डायनामिक्स है वो मैंने काफ़ी ज़्यादा इंजॉय करा है। अ, डेफिनेटली सीरीज में भी काफ़ी प्रॉब्लम्स हैं, जैसे कि मैंने कहा कि अगर आप लोगों ने स्टार वॉर्स के बारे में आपको कुछ नहीं पता तो शायद थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है और भी कुछ चीज़ें जिनके बारे में डिस्कस किया जा सकता है, लेकिन अगर मैं उनके बारे में बात करने गया तो स्पॉइलर दे बैठूंगा, तो उनके बारे में बात ना करना बेहतर होगा। जहाँ तक बात है एक्टिंग की, सभी एक्टर्स का काम काफ़ी अच्छा है, पर चाहे आप किसी की बात करो, पर्सनली मुझे सभी एक्टर्स का काम पसंद आया है, स्पेशली जिन्होंने ahsoka के कैरेक्टर को प्ले करा है, सच में उनका काम बहुत ज़्यादा अच्छा है। जहाँ तक बात है डायरेक्शन और एडिटिंग की, डायरेक्शन काफ़ी अच्छा है। अ, डायरेक्टर ने जिस तरह से पूरी सीरीज को बनाया है वो इतना एंगेजिंग तो है कि अगर आप लोगों को स्टार वॉर्स के बारे में ज़्यादा कुछ भी नहीं पता है तो भी आप इस सीरीज़ को देख के एंजॉय तो डेफिनेटली करोगे। अ, जो एडिटिंग है वो भी मुझे पसंद आई है। एडिटर ने इस सीरीज़ को काफ़ी अच्छा और क्रिस्प रखा है। हम पूरे टाइम इस सीरीज़ में एंगेज रहते हैं, बोर कहीं भी नहीं होते हैं। जो प्रोडक्शन क्वालिटी है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। तो ओवरऑल मुझे तो ये सीरीज़ काफ़ी ज़्यादा पसंद आई है, मैंने इस सीरीज़ को काफ़ी इंजॉय करा है। और अगर आप लोगों को स्टार वॉर्स के वर्ल्ड के बारे में पूरी चीज़ें पता है, आप स्टार वॉर्स जैसी चीज़ें देखना पसंद करते हो तो डेफिनेटली आप भी इस सीरीज़ को एंजॉय करोगे। इसीलिए आप जिन लोगों को स्टार वॉर्स के बारे में पता है उनके लिए तो मेरी तरफ से ये सीरीज़ पूरी तरह से रिकमेंडेड है, लेकिन जिन भी लोगों ने स्टार वॉर्स के बारे में कुछ भी नहीं पता है वो भी इस सीरीज़ को एक बार चेकआउट कर सकते हो। अ, स्टार्टिंग में कुछ एपिसोड देख के देख लो, अगर आप एंजॉय करते हो तो कंटिन्यू करना, वरना स्किप कर देना। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।